नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel D latest info में। दोस्तों इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Computer के Function Keys और Shortcut keys के बारे में। दोस्तों ये टॉपिक जो है Computer का एक टॉपिक है जिसमें हर एग्ज़ाम्स में एक ना एक क्वेश्चन इसका पूछा ही जाता है, मतलब आप एक नंबर अपना सिक्योर कर सकते हैं। तो ये इस वीडियो में बात करते हैं जो आपका अपकमिंग अभी एग्ज़ाम होने वाला है उसके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट रहने वाला है, क्योंकि पिछले एग्ज़ाम्स में भी आपका ये इस इनमें से एक क्वेश्चन पूछा गया है। तो मेन मेन जो मैंने अंडरलाइन कर दिया गया है जो आपके इंपॉर्टेंट है, जी हाँ दोस्तों, आपके Function Keys जो कि बारह हैं और आपकी छब्बीस जो है Shortcut keys है। तो आपको यहाँ पे मेन मेन जो है पॉइंट यहाँ पे याद रखने हैं, बस सभी को याद करने की ज़रूरत नहीं होगी। तो यहाँ पे मैंने अंडरलाइन की है जो मेन मेन आपके पॉइंट है। पीडीएफ कैसे डाउनलोड करनी है ये सब भी मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा, तो आइए वीडियो के साथ अंत तक बन रही है दोस्तों। उससे पहले मैं आपको बता दूं, अगर आप हमारे चैनल पे पहली बार विजिट कर रहे हैं और जे एंड के से जुड़े या फिर JKSSB से जुड़े कोई भी अपडेट पाना चाहते हैं तो आप हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर सकते हैं। दोस्तों सबसे पहले तो बात करेंगे Function Keys के बारे में। Function Keys हमारी टोटल ट्वेल्व होती है दोस्तों, टोटल वन टू ट्वेल्व मतलब बारह हमारी फंक्शन की यहाँ पे Computer में होती है। टोटल नंबर नंबर आपको अगर पूछा जाए कि कीबोर्ड में कितने जो है कीज़ होती हैं तो टोटल हमारी वन हंड्रेड फोर जो है कीज़ होती है, जिसमें आपके सिंबल्स भी होते हैं, अल्फ़ाबेट भी होते हैं, नंबर्स भी होते हैं और कुछ स्पेशल करैक्टर्स वगैरह भी यहाँ पे होते हैं। चलिए अब Function Keys के बारे में यहाँ पे बात की जाए दोस्तों। सबसे पहले तो मैं बात करूँ एफ वन के। एफ वन का यूज़ किया जाता है फॉर हेल्प के लिए। अगर आपको कोई इन्फॉर्मेशन वगैरह हेल्प चाहिए तो आप एफ वन को प्रेस कर सकते हैं। सेकंड नंबर पे आप देख सकते हैं कि आप अपनी कोई भी पीडीएफ फाइल डॉक्यूमेंट जिसको भी आप रीनेम कर सकते हो, तो रीनेम के लिए एफ टू का बटन यूज़ यहाँ पे किया जाता है। तो एफ टू ये सब लाइन जो है आपके कीबोर्ड के फ्रंट पॉइंट पे यहाँ पे होती है, इस तरह पे तो यहाँ पे कीज़ आपको ये देखने को मिलती है। और यहाँ पे एफ थ्री की बात की जाए तो सर्चिंग, जी हाँ दोस्तों, जो मतलब कोई भी अगर आप काम कर रहे हो तो आपको कुछ सर्च करना है तो एफ थ्री आपका सर्चिंग का काम यहाँ पे करेगी। एफ फोर की की बात की जाए तो ये आपका इंटरनेट एक्सप्लोरर को ओपन कर दिएगी, जो कि आपका विंडोज़ ओपन, जी हाँ दोस्तों, जो आपका Computer का ब्राउज़र होता है वो सिंपली आपको यहाँ पे ओपन कर देगी। एफ फाइव दोस्तों आप अपने Computer को रिफ़्रेश के लिए कर सकते हैं दोस्तों, अदरवाइज़ आपको राइट क्लिक से प्रॉपर्टीज़ में जाकर आपको रिफ़्रेश करना पड़ता है, लेकिन एफ फाइव की मदद से आप डायरेक्ट अपना जो Computer है उसको रिफ़्रेश कर सकते हो। एफ सिक्स आपका मेन्यू बार ओपन कर देना कर देगा दोस्तों। F three, F five, F six ये जो मैंने अंडरलाइन की है इसको एक बार रिवाइज ज़रूर करना, क्योंकि सब पिछले एग्जाम्स में यही आती है और बार बार यही रिपीट होती है। एफ सेवन की बात की जाए तो आप अपना स्पेलिंग चेक कर सकते हैं, अगर आपके कोई पैराग्राफ में स्पेलिंग वगैरह मिस्टेक है तो ये सब आप चेक कर सकते हैं। एफ एट की बात की जाए तो रीबूट के लिए ये यूज़ की जाती है। एफ नाइन की बात की जाए तो अगर आपने कोई भी सिलेक्ट किया, पार्ट को सिलेक्ट करते हो तो उसको आप रिमूव कर सकते हो एक ही मतलब डायरेक्टली एफ नाइन की मदद से।
एफ़ टेन आपका राइट क्लिक क्लिक के लिए यहाँ पे यूज़ की जाती है, जो आपका यहाँ पे शिफ्ट प्लस एफ़ टेन को अगर आप प्रेस करेंगे तो। एफ़ इलेवन की बात की जाए तो आप अपनी मतलब स्क्रीन को जैसे अगर आपने रिड्यूस की हुई है स्क्रीन, उसको दोबारा से आप यहाँ पे फुल स्क्रीन को रिसाइज यहाँ पे कर सकते हो। एफ़ बारह की मदद से आप अपना कोई भी पेंटिंग जो भी मतलब अपने एप्लीकेशन या फिर उसके अंदर कुछ भी खोल रखा है तो एफ़ ट्वेल्व की वजह से आप सेव एस कर सकते हो। दोस्तों सेव एस एक होता है सेव, एक होता है सेव एस। सेव एस अगर आपने कोई डॉक्यूमेंट बनाया है उसमें कुछ मिस्टेक वगैरह हो गई है तो आप यहाँ पे सेव एस पे क्लिक कर सकते हैं और फिर से उसको सेव कर सकते हैं। चलिए ये सब तो हो गई। अब दोस्तों बात करेंगे Shortcut keys के बारे में। इसका ही क्वेश्चन बार बार आते रहता है तो इसको इसको मतलब आप यहाँ पे रिवाइज़ कर सकते हैं। दोस्तों एक ना दो नंबर का ये मैक्सिमम हर क्वेश्चन में यहाँ पे पूछा जाता है। तो चलिए यहाँ पे कंट्रोल प्लस ए की बात करें तो सिलेक्टेड ऑल, जी हाँ दोस्तों अगर आप, आपने कोई भी टेक्स्ट वगैरह यहाँ पे सिलेक्ट करना है तो यहाँ पे सिलेक्ट ऑल कर सकते हैं कंट्रोल ए की मदद से। कंट्रोल बी की बात करिए तो आप अपने फ़ॉन्ट को जी हाँ तो एक तरफ का बोल्ड कर सकते हैं। जैसे मतलब अगर आपने कोई भी लिखा हुआ है फ़ॉन्ट लिखा हुआ उसको आप बोल्ड मतलब अंडरलाइन वगैरह मतलब वो काफ़ी डार्क हो जाएगा, बोल्ड कर सकते हैं। कंट्रोल प्लस सी जी हाँ तो इसका सिंपली काम होता है कॉपी। जी हाँ तो कोई भी आपका जो भी आपने टेक्स्ट फाइल वगैरह बनाई है उसको कॉपी कर सकते हो। कंट्रोल डी की बात की जाए तो आप फॉन्ट का डायलॉग वगैरह स्टाइल वगैरह चेक कर सकते हो, कितने हमारे फॉन्ट्स वगैरह हैं। कंट्रोल ई की बात की जाए तो अलाइन टू द सेंटर, मतलब आप अपने जो आपने लिखा हुआ है उसको आप सेंटर में शिफ्ट कर सकते हो कंट्रोल जो है ई की मदद से। कंट्रोल एफ की बात की जाए तो आप कोई भी टेक्स्ट को ढूंढ सकते हैं, फाइंड द टेक्स्ट इसका यहाँ पे वो रहेगा। कंट्रोल जी की बात की जाए तो गो टू, जी हाँ तो कुछ भी चीज़ आप सर्च कर सकते हैं। कंट्रोल एच की बात की जाए तो फाइंड और रिप्लेस दोनों इसकी मदद से आप कर सकते हैं। कंट्रोल आई की बात की जाए तो इटैलिक, जी हाँ तो इटैलिक जो आपकी मतलब जो आपकी लैंग्वेज वगैरह होती है, जो आप टेक्स्ट होता है उसको आप इटैलिक में यहाँ पे कर सकते हो। कंट्रोल जे जो कि जस्टिफाई या फिर यहाँ पे जो है कंट्रोल जे जस्टिफाई की तरफ से यहाँ पे यूज़ किया जाता है। दोस्तों अब कंट्रोल के की ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये काफ़ी बार पूछा जाता है। इंसर्ट लिंक, इसको आप हाइपर लिंक भी यहाँ पे लिख सकते हो, हाइपर लिंक या फिर इंसर्ट लिंक यहाँ पे इसका कंट्रोल के का यहाँ पे आंसर रहेगा। कंट्रोल एल की बात की जाए तो ये आपके कंटेंट को लेफ्ट की तरफ ले जाएगी। जी तो आपका सेंटर के मैंने बताया ये अब जो है आपके पैराग्राफ को लेफ्ट की तरफ यहाँ पे शिफ्ट कर देगा। कंट्रोल जो आपका एल है। एम की बात की जाए तो आपके पैराग्राफ को इंडेंट कर सकता है और कंट्रोल एन की बात की जाए तो आपका न्यू पेज यहाँ पे ओपन हो जाएगा। अगर आप कोई न्यू यहाँ पे डॉक्यूमेंट बनाना चाहते हैं तो कंट्रोल एन की तरफ से आप जो है अपना न्यू डॉक्यूमेंट बना सकते हो। कंट्रोल ओ की बात की जाए तो आपको ओपन का ऑप्शन यहाँ पे मिल जाएगा। अगर आप कुछ मतलब कोई भी टेक्स्ट फाइल या फिर पीडीएफ फाइल, डॉक्यूमेंट फाइल अगर आप ओपन कर करना चाहते हो तो। कंट्रोल पी की बात की जाए तो आप प्रिंट यहाँ पे कर सकते हो। पी का यूज़ जो है किसी भी चीज़ को प्रिंट करने के लिए यहाँ पे किया जाता है।
कंट्रोल क्यू की बात की जाए तो क्लियर कोई भी आप जो पैराग्राफ है सीधा एक ही क्लिक में अगर आप क्लियर करना चाहते हो तो कंट्रोल क्यू जो है इसका काम करता है। कंट्रोल आर की बात की जाए तो ये आपका जो है राइट की तरफ लेगा। जी हाँ, तो जो आपने लिखा होगा ये अगर आप राइट में शिफ्ट करना चाहते हैं मतलब राइट साइड, तो राइट के लिए ये सब रहेगा। और ये कंट्रोल प्लस एस जो है सेव का यहाँ पे काम करता है। कंट्रोल टी की बात की जाए तो ये आपका मतलब आपका जो टेक्स्ट लाइन होता है उसको हैंगिंग इंडेंट यहाँ पे करता है। और कंट्रोल यू की बात की जाए तो ये सिंपली आपका अंडरलाइन करेगा। और दोस्तों अब जो है ये सब इंपॉर्टेंट है, ये काफ़ी एग्जाम्स में पूछे जाते हैं, ये सब आप ज़रूर देखना। कंट्रोल प्लस we का मतलब होता है पेस्ट। दोस्तों वो आपको सीधे क्वेश्चन नहीं पूछेंगे, जैसे एस का सेव हो गया, सी का कॉपी हो गया, दोस्तों ये उल्टा ही पूछते हैं। जैसे कंट्रोल we का हो गया पेस्ट, कंट्रोल डब्ल्यू का हो गया आपका क्लोज डॉक्यूमेंट्स के लिए यहाँ पे यूज़ किया जाता है। कंट्रोल एक्स की बात की जाए, एक्स से आप ऐसे याद रख सकते हो कि कट करना, कट जो है कंट्रोल एक्स का यहाँ पे रहेगा। कंट्रोल जेड की बात की जाए तो अंडो रहेगा। और आ, मतलब जो आपने फाइल डिलीट किया अगर आपको उसको वापस लाना चाहते हो, और रीडू की अगर आप रीड आउट करना चाहते हो कंट्रोल वाई इसका काम करेगा। तो ये सब ये इंपॉर्टेंट है, इनमें से एक आपको ज़रूर एग्जाम्स में देखने को मिल सकता है। तो दोस्तों बस यही था जो इंपॉर्टेंट हमारा अपडेट था जो हमने आपको बताया इस Shortcut keys और Function Keys के बारे में। अगर आपको वीडियो पसंद आती है, अगर आपको और कोई भी लेक्चर्स वगैरह चाहिए आप कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। दोस्तों बस ये था हमारा आज का वीडियो।